नमस्कार नहूं शिखासरे और आप देखरें जियन भारत राजफोंड के समीब जेमेम का धरना जारी है जो की केंद्र सरकार के खिलाफ है क्या ही ये धरनी की वज़े और क्यों ये धरना दे रहे हम चानेंगे इनसे आज ये पूरे अपने हरे पोशाक में है जेमेम को रिप बाद ने हैं जो केंद्रिये में बैटके जो अतियाचार कर रहे हैं जुल्म कर रहे हैं जहां जहां उनकी सरकार ने हैं वो जुल्म करना चाह रहे हैं ये काम नहीं होगा आपको मालूम होगा कि 19 साल हेमन सरकार नहीं चलाएं बलके 19 साल भारतिये जनता पार्टी ने चाहिए यहां जो की ज़ना सब्सक्राइक, जो पैसे मिला हुस्पूटल खुलना सब्सक्राइब है has à आपको यह मालूम होगा आपका कास करके social media पुरे दुनिया देखती है और मीडिया बीके हुए राते बड़ा चैनल से मैं आपको वेलकम करते हैं आपका चैनल को मेरे दोस्त अस्टेलिया में एनीजी लेंड है फ्रांस में आपके मादम से हम उनके तक पहुचाएंगे और मैं बताना चाहते है असफट सूर्फ से कि हमन सरकार जब चला रहे तो दो सा करोना काल आ गिए इंडिया का आठवा टॉप लीडर वो बने क्यों बने उनकी काम अच्छा है उनका करतब अच्छा है उन्होंने वेद्वावनें कि यह हिंदू है मुस्लिम है सीख है आपको बेहतर मालूम है मैडम की जो केंद्रे सरकार जो घेरा जा रहा है हमारे जो ज कुछ तो गलत किया होगा जो इतना बड़ा इलजाम लगा ऐसे ही तो एडी किसी को नहीं उठा लेगी मैडम आप सुने थे लाग चुपाए प्यार मगर दुनिया को पता चल जाएगा लेकिन चुप चुप के मिलने का मज़ा आएगा दूद का दूद हो जाएगा पानी का पानी आ जाएगा फासाने के लिए किसी को आपको भी पैसा दे देगा और बोलेंगे मेरे तरफ से आप खड़ा होके बोलिए वो काम करेंगे फरवरी में ही जो लीस था उसको सरेंडर कर दिया गया और उसके बाद जो है न चुकी बीजेपी पूरे देश में चार से पाच च्टेटों में अपनी सरकार जो चला रही हो इसी दादागरी के साथ गोवा में इसी तरह से उन्होंने सरकार बनाया ड्राध हमका करके उसके बाद ज्ञारकन को भी आइस्थीर करना चाहती है आम जंता की चुनी हुए सरकार है और कॉंग्रेस और जेमेम का गड़बंदन से यह बहुत अच्छी सरकार चल रही है जिसे आइस्थीर करने की साजिस कभी भी काम्याब नहीं होगी और ज्ञारकन के लोग इसे कभी भी काम्याब नहीं होने देंगे 18 साल सासन करने के बाद उनका जो रेशियो था अर्जुन मुंडा जी रघुवरदास जी और आपका वर्सों से जो बीजेपी सासन कर रही थी उस वक्त यह लोग कहा थे मैं आपसे पूछना चाहता हूँ आप हमसे ज्यादे बृलियंट और एंटिलिक्शुल है आपको सब चीज मालूम है तो मैं आपसे जानना चाहता हूं कि उन्हें से सवाल कर रहे हैं और यह बीडी सब क के जानना मुहां पूरे जारखन के मालिक है उनको आप जो है न बोल दोते हैं कि यह लीज लिये है और वो तो खुद पूरे जारखन के मालिक हें वह क्यों लीज लेंगा यह तो समझने की बात है न हम हैं तो इस तरह से घेरने से और बदनाम करने से आपको हम एक सेर बोल रहे हैं जिसे बहुत जो है आप ध्यान से सुनिएगा इधर मंदीर इधर मस्जीद इधर गुर्दवारा इधर गिर जा खुदा के सभी घर है जिधर चाहे उधर गिर जा ठीक है इस सीच को आप ध्यान से और इसे परमुक्ता से आप दिखला है आप जनता को क्यूंकि देश कोई सेर की जरूरत है इससे समझने की जरूरत है मैंने यह सेर क्यों कहा यह अहमद हुसेन मुहमद हुसेन जो है ना से 40 साल पहले अपने गजल जनता लेकिन दुखी है कह रही कि अढ़ाई साल में महारास तीन कार बदल चुक है वाड़ी क्यू सवन खरेता है यह मेरे सकतर लाक और असी लाक का कार बदल रहे उससे जो है आम जनता को दुख हो रहा और यह नरेंदर मोदी जी जब से सासन कर रहे है तीन सल दौल को 200 रुपय ले गए और आपने भी खाया हमने भी खाया और पेट्रोल अटीजल को कहा से कहा ले गए बेरोजगार लोग हो गए 60 लाक लोग मारे गए पूरे इंडिया में कोरोना मे साथ लाक डबलू एचो के रिपोर्ट को यह गलत साबित करते हैं अगर आपको सही देखना है ना तो आप जो है ना क्या ना हम उनका एंडिया टीविक है रभीष कुमार जी का देखिए ना आप पूरा डिटेल्स आप बोलते हुए पूरा दिखलाएंगे कि कहा मोदी जी पर गिरा जा रहा है अपने सरकार किसी सुरत में नहीं गिरेगी यह आम जनता की चुनू ही सरकार है और हमारे पास तालीस से पचास का बहुमत है कैसे गिरेगी जब सब लोग हम लोग एक जूट थे और हमारे जनता भी हमारे साथ है वह हमें वोट किया और हम जीते तभी तो आज हम यहां बैठे हुए हैं वरना हम यहां नहीं नहीं होते हैं तो यह बीजेपी के जो चाल है वह जारकन में नहीं आप यह कहरे बीजेपी शड़ेंत रच रहा है और यह देश के लिए एक बहुत खतरनाक मैसेज है कि तीस से पहतीस को रोड मुतर गए तो क्या होगा दो परसंड लोग जो है ना सरकार के और सनुधान के खिलाप उतर जाते हैं तो उसे समहलना मुस्किल है कश्मीर के अबादी के दो परसंड लोग नहतियार उठाए हुए पिछले पचास साल से कोई उसे नहीं समहल पा रहा तो आज यहां पे धरना देने से क्या होगा लगता को अधर को यह बतलाएंगे कि आपकी दादा गिरी आपकी बेमानी और आपकी रंगदारी हम नहीं चलने देंगे और नहीं बर्तास करेंगे किसी भी सूरत में जेमेमनता सुहल घान राची नहीं चलेगे इनके पास कोई मुद्दा ने है लगबाग तीन कडोर जनता बेरोजगार हो चुके हैं और इनका नामे मस्जिद इनका नामे मंदिल इनका नामे गुर्दवारा इसका नामे हिजाब इसका नामे वह आई शुके यसी इनका करके रोजगार नहीं देंगे जनता रोजगार खोगर आप प्र हूं कने लिगा तो शोचल मीडिया लोग देख लात चौल क्याना रामदर बाबाबा काणा बोला था तीस रूप्या करेंगके तीन सुर्प्या किजए ना तर ना जाने हैं तो आप देख सक अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकन बटन दबाना ना भूले